हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं आपका अपना वैभव सर। तो देखिए, डीडीए का एग्जामिनेशंस जो है वो हमारा डिफरेंट डेट्स में जो हमारा होगा 17, 18, 19 अक्टूबर में कंप्लीट हो गया था। उसके बाद आंसर की भी अगर हम देखें तो 23-24 अक्टूबर के आसपास आपको यहाँ पर आंसर की भी देखने को मिल रही थी, मतलब अक्टूबर लास्ट वीक में जो आपका आंसर की था वो आपको देखने मिल रहा था। साथ ही साथ बात किया तो ऑब्जेक्शंस की बात करें तो ऑब्जेक्शंस भी यहाँ पर अप्लाई कर दिए गए हैं। तो अगर ऑब्जेक्शन की बात करें तो ऑब्जेक्शंस भी हो गए हैं। अब नया क्वेश्चन जो बच्चों के मन में आ रहा है कि सर मुझे ये बताइएगा रिजल्ट कब तक आ जाएगा। सर आपने बोला था कि जो एग्जाम होगा वो अक्टूबर में होगा, मिड अक्टूबर के आसपास, वही हुआ सर। सर आंसर की भी बता दिया था कि इस तारीख तक आएगा। सर एक बार और ये बता दीजिए ना रिजल्ट कब तक आएगा। तो दोस्तों ऐसी अगर मैं बात करूं तो मेरा जो एनालिसिस बोलता है तो लास्ट बार जो डीडीए के एग्जामिनेशन हुआ था वो आपका मार्च मंथ के अंदर हुआ था, ठीक है। मार्च मार्च मंथ में हम देखें और मार्च में एग्जाम होने के बाद जून तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी कंप्लीट करा लिया गया था। ऑलमोस्ट थ्री मंथ के अंदर अगर हम देखें तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया था और सेवेंथ मंथ में जुलाई के अंदर आपकी फाइनल जो मेरिट लिस्ट थी वो आ जाएगी, आ गई थी, ठीक है। तो मैं यहां पर कहना चाहूंगा आपका एग्जाम अक्टूबर में हुआ है तो आपको मिड दिसंबर तक, मैं भी बात कर रहा हूं 20 दिसंबर के आसपास, कहीं ना कहीं 20 दिसंबर के आसपास अगर हम बात करें तो 18 से लेकर के 25 दिसंबर के बीच में मैं जहां तक एक्सपेक्ट कर रहा हूं तो इस बीच में आपको यहां पर रिजल्ट देखने को बिल्कुल मिल सकता है कि DDA JE का जो रिजल्ट होगा वो इस बीच में आपका निकल करके आ जाएगा और 15 जनवरी के पहले पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। एक एक्सपेक्टेड जो हमने लास्ट वैकेंसीज देखी है उसमें किस तरीके से डीडीए ने अपने पैटर्न को फॉलो किया हुआ है, उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हमने एक एक्सपेक्टेड डेट की बात करें तो 20 दिसंबर तक आपका रिजल्ट निकल करके आ जाएगा। और उसके आसपास अगर मैं बात करता हूं तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपको 15 जनवरी तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाएगी और आपकी जो प्रोसेस है, जो फाइनल मेरिट लिस्ट है, वो भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी। तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए बने रहिएगा हमारे साथ और बिल्कुल चैनल को शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि और जो लोग नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि 10 बजे जो हमारा सेशन चल रहा है वो आप देख रहे होंगे काफी हेल्पफुल होगा, ऑल AE/JEE एग्जामिनेशंस के लिए भी हेल्पफुल निकल करके आने वाला है। तो ये है डीडीए के रिगार्डिंग अपडेट। बाकी आप यहाँ पर जॉब सेक्शन में जाकर के लास्ट टाइम का जो भी यहाँ पर डेटा है वो आप यहाँ पर जाकर के देख सकते हैं कि मैंने जो बोला है वो लास्ट टाइम का डेटा बिल्कुल सही बोला हुआ है और उसी के बेसिस पे हमने एनालिसिस किया हुआ है कि हमारा ये कंडीशन निकल करके आएगी। Okay, so thank you everyone and love you guys.